दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपने भी छोटा मोटा कोई काम स्टार्ट किया है, अपना कोई काम चालू किया है, या फिर अगर आप करने की सोच रहे हो, करना चाहते हो, लेकिन आपके पास फंड्स की कमी आ गई है, आपके पास पैसे नहीं है, तो कैसे आप गवर्नमेंट से प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत बहुत ही आसान किस्तों पे बैंक से लोन ले सकते हो और जिसका जो ब्याज है वो भी बहुत ही ज़्यादा कम होता है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आप सभी को बताता हूं कि लोन लेने का प्रोसेस क्या है, कैसे आपको लोन मिलता है, क्या क्या एलिजिबल क्राइटेरिया है, सब कुछ बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि यहाँ पे लोन किसको दिया जाता है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत अगर आप अपना कोई नया स्टार्टअप चालू करना चाहते हैं या फिर अगर आपने कोई अपना नया छोटा मोटा काम चालू कर लिया और फिर आपको पैसों की जरूरत पड़ गई है, तो आप यहाँ से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो और आसान किस्तों पे बहुत ही कम ब्याज पे यहाँ से आप लोन ले सकते हो। अब यहाँ पे आपको लोन दिया कितना जाता है, कैसे दिया जाता है, उसका भी प्रोसेस बता देता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे तीन तरीके का आपको लोन दिया जाता है। जो सबसे पहला प्रोसेस है वो है आपको शिशु लोन। यहाँ पे अगर आप अपना कोई नया काम चालू करना चाहते हैं, कोई नया स्टार्टअप चालू करना चाहते हैं जिसमें कि आपको कम पैसों की जरूरत है, पचास हजार रुपये तक की जरूरत है, तो आप शिशु लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। शिशु लोन में आपको जीरो से लेकर पचास हजार रुपये तक का लोन दिया जाता है, जिसका ब्याज दर बहुत ही ज़्यादा कम होता है और आप इसको बहुत ही आसान किस्तों पर भर सकते हो। लेकिन ये आपको जब ही मिलेगा जब आप अपना नया कोई काम चालू करना चाहते हो। ऐसा नहीं कि आप किसी भी चीज़ के लिए लोन ले लोगे। अगर आप अपना कोई स्टार्टअप काम चालू करना चाहते हो जब ही आपको मिलेगा, ठीक है। दूसरा जो यहाँ पे आपको लोन मिलता है वो है किशोर लोन। इसमें क्या होता है, प्रोसेस सब कुछ सेम ही है, लेकिन यहाँ पे अगर आपने कोई अपना स्टार्टअप चालू कर दिया है, आपने अपने कुछ पैसे लगा दिए हैं और अब आपको पैसों की जरूरत पड़ गई है और काम को बढ़ाने के लिए, तो किशोर लोन में आपको पचास हजार रुपये से लेके पाँच लाख तक का लोन दिया जाता है, जिससे कि आप अपने काम को और बढ़ा सको और बड़ा कर सको, अपने बिजनेस को और बढ़ा सको। और यहाँ पे जो तीसरा लोन है वो है तरुण लोन। यहाँ पे आपको क्या होता है, यहाँ पे आपको थोड़े बड़े अमाउंट के लोन मिलते हैं, लेकिन इसके लिए आपका जो काम है यहाँ पे थोड़ा बड़ा होना चाहिए। आप जब लोन लेने जाओगे तो वहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि मेरा ये काम है और ये आगे जाके ऐसे बढ़ेगा, तभी तो आपको लोन मिलेगा। ऐसा हो कि आप कोई ऐसा काम करो जिसमें आपके पैसे डूब जाए तो आप लोन कैसे भरोगे। तो तरुण जो लोन है यहाँ पे आपको पांच लाख से लेके दस लाख का लोन मिलता है, बड़े अमाउंट का लोन मिलता है, और लेकिन ये भी आपको कम ब्याज पे ही मिलता है और आसान किस्तों पे मिल जाता है। तो अगर आपने कोई बड़ा बिजनेस बनाने के लिए सोचा है और उसमें आपको पैसों की जरूरत पड़ गई है तो आप जो है तरुण लोन के लिए अप्लाई करके ज़्यादा लोन भी ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे आपको दिखाना पड़ता है कि आप कौन सा काम कर रहे हो ताकि आगे आपको बैंक में वेरीफाई हो सके, फिर लोन मिल सके। अगर ये तीनों चीज़ें आपके पास है तो आप देख सकते हो आप कौन सा लोन लेना चाहते हो, ठीक। इसके बाद का प्रोसेस क्या है, अगर आप लोन लेना चाहते हो तो दोस्तों अगर आप प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के लिए लोन लेना चाहते हो तो इसके लिए एलिजिबल क्राइटेरिया क्या क्या है, मतलब कौन कौन से लोग इस लोन को ले सकते हैं।
तो सबसे पहले तो आपके पास कोई छोटा मोटा व्यवसाय होना चाहिए, आप भारतीय नागरिक होना चाहिए और आपके पास कोई ऐसा व्यवसाय होना चाहिए जिससे कि आप बता सको कि आगे मेरा काम बढ़ने वाला है और जो आपको पैसा लेना है वो आपको अपने बिजनेस में ही लगाना है, अपने काम पे ही लगाना है। ऐसा नहीं कि पैसा ले लिया और कहीं और भर दिया, किसी और को दे दिया, कुछ और चीज़ में लगा दिया, तो ऐसे आपको लोन नहीं मिलेगा। अब दोस्तों ये सारा प्रोसेस होने के बाद आपको अप्लाई कैसे करना है, आपने जान लिया कि आपको कैसे लोन मिलता है, कितना लोन मिलता है, कब आपको लोन ले सकते हो, कौन कौन से लोग ले सकते हैं। लेकिन अब मैं आपको बताता हूं कि इस लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है, प्रोसेस क्या है। अब देखिए दोस्तों, अगर आप इस लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हो, आपको सब कुछ पता चल गया कि क्या डॉक्यूमेंट की जरूरत है, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्या अप्लाई करने का प्रोसेस है, ये सब आपको पता चल गया। लेकिन अगर आपको अप्लाई करना है तो आप अप्लाई कैसे करोगे? तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप अपने किसी भी नज़दीकी जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसके ब्रांच में चले जाना है। उस ब्रांच में जाने के बाद आपके पास आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और आपके पास आपके बैंक की स्टेटमेंट होनी चाहिए, कम से कम छः महीने की स्टेटमेंट लगती है। और वहाँ पे आपको ब्रांच में जाके उनसे बोलना है कि सर मुझे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत लोन चाहिए, मुझे फॉर्म दे दीजिए। तो वो आपको प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का जो फॉर्म होता है वो आपको दे देंगे। वो फॉर्म लेके आपको फिल करना है और बैंक में ही सबमिट कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप ये सारे फॉर्म सबमिट कर दोगे, अपने डिटेल बैंक में सबमिट कर दोगे, तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद बैंक से अप्रूव होने के बाद, सारी डिटेल वेरीफाई होने के बाद आपका जो लोन है आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा और उसको आप अपने बिजनेस के लिए यूज कर सकते हो। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप प्रधानमंत्री मुद्रा योजना से लोन ले सकते हो, बहुत ही आसान किस्तों पे और बहुत ही कम ब्याज दर पे। अगर आप प्राइवेट लोन लेते हो तो वहाँ पे आपको ब्याज दर ज़्यादा देना होता है और वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा झंझट भी होता है, किसी गारंटर को लेके आओ, ये करो वो करो, बहुत सारे झंझट होते हैं। तो आपको अगर पैसों की ज़रूरत है, आपको सच में पैसों की ज़रूरत है या फिर आप कोई नया काम चालू करना चाहते हो तो उसके लिए आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। बाकी जो भी जरूरी जानकारी है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए वो भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा। कोई भी दिक्कत अगर आपको आती है, समझ में नहीं आता, तो आप उसके लिए मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे कोई भी वीडियो अगर मैं ऐसे अपलोड करूं, कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर अपलोड करूं तो आपको उसकी जानकारी मिल जाए, आपसे मिस ना हो जाए। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।